नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं CENTURY TEXTILES and INDUSTRIES LTD के क्वार्टरली Results के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं Results को। यहाँ पर रिजल्ट हैं स्टैंड अलोन और आंकड़े दिए गए हैं करोड़ में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर में जो कॉलम दिया गया है वो जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं सितंबर 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो देखते हैं third number point total income को। सितंबर 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी एक हज़ार चालीस दशमलव जीरो छह करोड़ की। जून 22 क्वार्टर में ये हुई एक हज़ार एक सौ अंठानवे दशमलव दो सात करोड़ की। और सितंबर 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम हुई एक हज़ार दो सौ सैंतालीस दशमलव आठ सात करोड़ की। तो टोटल इनकम को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इनकम में 20% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी की इनकम 4% बढ़ती हुई नजर आ रही है। अब देख लेते हैं एक्सपेंसेस को। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। सितंबर 21 क्वार्टर में नौ सौ पचपन दशमलव सात नौ करोड़ के एक्सपेंसेस थे। जून 22 क्वार्टर में एक हज़ार एक सौ एक दशमलव दो तीन करोड़ के एक्सपेंसेस हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में एक हज़ार एक सौ एक दशमलव आठ पाँच करोड़ के एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे एक्सपेंसेस में 29% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी की जो एक्सपेंसेस है उसमें मामूली सी बढ़ोतरी होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को। तो बात करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स की। फिफ्थ नंबर पॉइंट दिया गया है profit oblique loss before tax. सितंबर 21 क्वार्टर में चौरासी दशमलव दो सात करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। जून 22 क्वार्टर में संतानवे दशमलव जीरो चार करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में एक सौ छियालीस दशमलव जीरो दो करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे चौहत्तर प्रतिशत की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होती हुई दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इक्यावन प्रतिशत प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब देख लेते हैं थर्टीन नंबर पॉइंट को। सबसे नीचे दिया गया है net profit oblique loss for the period, मतलब कंपनी के नेट प्रॉफिट। तो सितंबर 21 क्वार्टर में उनहत्तर दशमलव एक आठ करोड़ के नेट प्रॉफिट थे। जून 22 क्वार्टर में तिरसठ दशमलव जीरो नौ करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में पंचानवे दशमलव नौ जीरो करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे चवालीस प्रतिशत की वृद्धि नेट प्रॉफिट में होते हुए दिखाई दे रही है।
बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, जून बाईस क्वार्टर से सितंबर बाईस क्वार्टर में तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इक्यावन प्रतिशत नेट प्रॉफिट बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर quarter on quarter year on year दोनों में ही नेट प्रॉफिट में वृद्धि होते हुए दिखाई देती है। ओवरऑल Results की बात करें तो कंपनी का ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस बेहतर होते हुए दिखाई दे रहा है। कंपनी के जो ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट है उसमें हमें चवालीस प्रतिशत की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। तो रिजल्ट काफी अच्छे आए हैं, कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतर हुआ है। धन्यवाद।